इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। Hifenac SR tablet का सेवन डॉक्टर द्वारा बताई गई अवधि एवं खुराक के अनुसार ही किया जाना चाहिए। पेट खराब होने से बचाने के लिए इसे खाने या दूध के साथ लेना चाहिए। दवा को नियमित रूप से सही समय पर लेने से इसकी प्रभावशीलता बढ़ जाती है। जब तक आपका डॉक्टर आपको यह न कहे कि इसे बंद करना सुरक्षित है, तब तक दवा को नियमित रूप से लेते रहना महत्वपूर्ण है। उल्टी, पेट दर्द, मतली और अपच इस दवा को लेने के कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हैं। इससे चक्कर आना, उनींदापन या दृश्य गड़बड़ी भी हो सकती है। अगर आप लंबे समय तक इलाज के लिए इस दवा का सेवन कर रहे हैं तो डॉक्टर नियमित रूप से आपके गुर्दे की कार्यक्षमता, लीवर की कार्यक्षमता और रक्त घटकों के स्तर की निगरानी कर सकते हैं। लंबे समय तक उपयोग से पेट में रक्तस्राव और गुर्दे की समस्याओं जैसी गंभीर जटिलताएँ हो सकती हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को हिफेनेक एसआर टैबलेट लेने की सलाह नहीं दी जाती है। हिफेनेक टैबलेट एसआर के लाभ। दर्द से राहत। Hifenac SR tablet non steroidal anti inflammatory drugs NSAID नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। इसका उपयोग जोड़ों और मांसपेशियों को प्रभावित करने वाली स्थितियों में दर्द, सूजन और सूजन से अल्पकालिक राहत के लिए किया जाता है। यह मस्तिष्क में रासायनिक संदेशवाहकों को अवरुद्ध करके काम करता है जो हमें बताते हैं कि हमें दर्द है। यह रूमेटाइड आर्थराइटिस और ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी स्थितियों में दर्द से राहत दिलाने में मदद कर सकता है। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे बताए गए अनुसार लें। आवश्यकता से अधिक या अधिक समय न लें क्योंकि यह खतरनाक हो सकता है। सामान्य तौर पर, आपको कम से कम संभव समय के लिए सबसे कम खुराक लेनी चाहिए जो काम करती है। इससे आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने और बेहतर, अधिक सक्रिय, गुणवत्तापूर्ण जीवन जीने में मदद मिलेगी। Hifenac tablet SR के साइड इफ़ेक्ट। अधिकांश दुष्प्रभावों को किसी भी चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं होती है और गायब हो जाते हैं क्योंकि आपका शरीर दवा में समायोजित हो जाता है। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं। हिफेनेक के सामान्य दुष्प्रभाव: उल्टी करना, पेट दर्द, अधिजठा दर्द, जी मिचलाना, खट्टी डकार, दस्त, पेट में जलन, भूख में कमी। हिफेनेक टैबलेट एसआर का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें। इसे चबाएँ, क्रश या तोड़ें नहीं। हिफेनेक एसआर टैबलेट को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।